कृष्णा नाम के एक आदमी से सुजाता ने शादी कर ली थी। वो पहले से ही शादीशुदा था और उसकी शोभा नाम की एक बेटी भी थी। पहली पत्नी के देहांत के बाद उसे फिर से शादी करनी पड़ी थी। सुजाता और कृष्णा की एक संतान थी, रम्या। सुजाता रम्या को बहुत प्यार किया करती थी, पर शोभा का ठीक से ध्यान नहीं रखा करती थी। फिर भी शोभा इन बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती थी। वो अपने पढ़ाई में ही व्यस्त रहा करती थी। हर रोज़ वे दोनों साथ में पाठशाला जाया करते थे और पाठशाला से वापस साथ में लौट कर आया करते। एक दिन स्कूल से लौटी रम्या रोते हुए माँ से बोली,
माँ, स्कूल में हर कोई शोभा के लंबे बालों की तारीफ करता है और मेरे इन छोटे बालों को देखकर मेरा मजाक उड़ाते हैं। मैं क्या करूँ माँ?
अपनी रोती बेटी को चुप कराते हुए सुजाता ने कहा, मेरी गुड़िया रानी, तुम्हें रोने की कोई जरूरत नहीं। उसके बाल तुम्हारे जितने ही हो तो कोई तुम्हारा मजाक नहीं उड़ाएगा ना।
हाँ माँ, अगर उसके भी मेरे जितने बाल हो तो कोई मेरा मजाक नहीं उड़ाएगा।
बेटी को चुप कराकर सुजाता ने कुछ सोचा। एक दिन हर बार की तरह शोभा जब अपने बाल धो रही थी तो उसके सारे बाल झड़ गए। अपने गंजे सर को देखकर शोभा रोने लगी। ये मेरे बालों को क्या हुआ? मेरे सारे बाल कैसे झड़ गए? शोभा हैरान होकर रोने लगी। अपना दुख उसने अपनी माँ को भी बताया। माँ ने उसे डांटते हुए कहा, मैंने तुम्हें कितनी बार कहा कि कोई भी ऐसा वैसा शैम्पू अपने बालों में मत लगाना, पर मेरी सुनती कहाँ है। अब देखो अपने बालों का क्या हाल हो गया। अब बाहर निकलोगी तो हर कोई तुम्हें गंजी कहकर बुलाएगा। ये सब देख रही रम्या ने मन ही मन कहा,
हाँ, अब ये सही हुआ। आज के बाद मेरा कोई मजाक नहीं उड़ा पाएगा।
ये सोचकर मन ही मन खुश होने लगी। उस दिन से शोभा जब भी स्कूल जाने लगती तो आस पड़ोस के लोग उसे देखकर कहते, इतने लंबे बाल कहाँ गायब हो गए? यूं हर कोई उसका मजाक उड़ाने लगा। शोभा ने यही बात अपने पिता से भी कही। पिता तो उसके लिए कुछ नहीं कर पा रहे थे, पर वो शोभा को डॉक्टर के पास भी ले गए। इसके बाल झड़ने की कोई वजह पता नहीं चल रही। डॉक्टर ने उसे कई दवाइयाँ लिख कर दी, पर कोई भी दवा उस पर असर नहीं कर रही थी। शोभा रोते हुए घर के भीतर ही रहने लगी। वो अपना चेहरा किसी को नहीं दिखा रही थी। घर पर ही रहकर घर के सारे काम करने लगी थी। उसे बहुत दुख होता था। मेरे कितने लंबे बाल हुआ करते थे, कितने घने बाल।
क्या हुआ मेरे बालों को? भगवान, आपने मुझे इतना कुरूप क्यों बना दिया? यूं वो रोया करती। एक दिन अचानक उसके सामने रोशनी हुई। उस रोशनी से शोभा को कुछ आवाज़ सुनाई देने लगी। वो आवाज़ किसी और की नहीं बल्कि उसकी माँ की थी। बेटा, बेटा शोभा, घबराओ मत, मैं हूँ तुम्हारी माँ। माँ की आवाज़ सुन शोभा का मन भर आया।
माँ तुम आई हो, मैं तकलीफ में हूँ, ये जानकर तुम आई हो ना माँ। माँ मुझे इस तकलीफ से बाहर निकालो।
यूं रोते हुए शोभा ने अपनी माँ से सारी बात कही। उस पर माँ की आवाज़ आई, बेटा मैं इसीलिए तो आई हूँ, जहाँ तुम्हें ये रोशनी ले जाए तुम वहाँ चल दो, तुम्हारे साथ सब भला ही होगा। कुछ ही पल में वो रोशनी वहाँ से निकलकर आगे बढ़ने लगी। शोभा उसका पीछा करते करते बहुत दूर तक चलती रही। वो पूनम की रात थी। रोशनी का पीछा करते करते शोभा एक नदी के किनारे पहुंची। रोशनी किनारे से निकलकर नदी के ऊपर चलने लगी। इस तरह पानी के सतह पर चल पाना शोभा के लिए बहुत आश्चर्यजनक बात थी। अचानक माँ की आवाज़ फिर से सुनाई दी, बेटा घबराने की कोई जरूरत नहीं, तुम डूबोगी नहीं, हिम्मत से आगे बढ़ो। यूं उसे हिम्मत देकर और आगे बढ़ने के लिए कहा। कुछ दूर जाने के बाद शोभा अचानक पानी में डूब गई। शोभा घबरा कर चिल्लाने लगी,
माँ मुझे बचाओ, माँ, माँ मुझे बचा लो, माँ मुझे डर लग रहा है, बचा लो माँ।
कुछ ही पलों में शोभा अपने खोए हुए बालों के साथ वापस लौटी, पर वो पहले की तरह साधारण बाल ना होकर सोने और चांदी के थे। अपने अद्भुत बालों को देखकर शोभा हक्की बक्की रह गई। उसके बाद शोभा चलती हुई नदी के किनारे पहुंची। नदी के किनारे पहुंचते ही उसकी माँ प्रत्यक्ष हुई। बेटा, अब तुम्हें कोई नहीं रुलाएगा, तुम्हारे साथ सब भला ही होगा और साथ ही साथ कोई तुम्हारे बालों को छू भी नहीं पाएगा, ना कुछ कर सकता है, और जो भी तुम्हारे साथ बुरा करना चाहेगा उसी का बुरा होगा। शोभा ये जानकर बहुत खुश हुई और अपनी माँ को छूना चाहा, पर माँ आत्मा रूप में आई थी, इसलिए माँ को छूना उसके लिए असाध्य था। माँ रोते हुए बोली, बेटा मुझे पकड़ पाना असाध्य है, तुम अपना ध्यान रखना। ये कहकर माँ ने उसे वहां से गायब किया और घर में प्रत्यक्ष किया और उस रात वो आराम से सो गई। अगली सुबह सौतेली माँ ने उसके बाल देखे और चौंक गई। ये सब क्या है? ऐसा सौतेली माँ के पूछने पर शोभा ने कहा,
मैं भी नहीं जानती माँ, मैं भी ये नहीं जानती कि ये बाल मेरे सर पर कैसे उग गए।
ऐसे शोभा ने कहा। वो इसलिए क्योंकि बीती रात जो कुछ भी हुआ था शोभा पूरी तरह से भूल चुकी थी।
सच सच बता, ये माजरा क्या है? जैसे ही सौतेली माँ ने उसके बाल पकड़े, उसका आधा सर गंजा हो गया। सौतेली माँ हक्की बक्की रह गई। हाय भगवान, ये कैसा जादू कर रही है तू, मेरे बाल ही चले गए। ये कहकर वो फूट फूट कर रोने लगी। रम्या ने ये सब देखा और वो घबरा कर शोभा से दूर रहने लगी। पिता ने भी जैसे ही उसके बाल देखे वो चौंक गया। शोभा घबरा कर रोते हुए बोली, पापा मैं नहीं जानती कि ये सब क्या हो रहा है।
हो सकता है ये भगवान की ही इच्छा हो। अब तो सुधर जाओ और हाथ जोड़कर भगवान से माफी मांगकर कहो कि तुम शोभा को नहीं सताओगी। हो सकता है इससे तुम्हारे बाल वापस आ जाए।
इस पर रोते हुए सुजाता ने कहा, ये सब मेरी वजह से ही हुआ है। शोभा के सारे बाल झड़ जाए इसलिए मैंने ही ये सब किया था। मैंने शोभा को बहुत सताया है, आइंदा मैं ऐसा कभी नहीं करूंगी। यूं रो रो कर उसने प्रार्थना की। जैसे ही उसने ये कहा, उसके बाल वापस आ गए। ये सब देख पिता समझ गए थे कि सौतेली माँ शोभा का ध्यान नहीं रख रही थी।
अब तुम्हारी समझ में आ गया ना कि अगर तुमने मेरी बेटी का ध्यान नहीं रखा तो भगवान तुम्हारे साथ क्या करेंगे। खबरदार, आइंदा ऐसा हो ना पाए।
सुजाता ने रोते हुए हामी भरी। उस दिन से सुजाता ने अपना मन बदला और अपने दोनों बेटियों को समान प्यार देने लगी। शोभा की बहुत कम उम्र में उसके माँ के देहांत की वजह से उसके पिता ने उसकी देखभाल करने के लिए दूसरी शादी कर ली थी। शोभा के पिता का नाम माधव था। माधव का बिजनेस बहुत अच्छे से चल रहा था, इसलिए वो शहर में ही अपने काम में व्यस्त रहा करता था। कभी कभी किसी त्योहार या उत्सव में वो घर वापस आया करता था। शोभा की सौतेली माँ रम्या उसे बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। यूं एक दिन शोभा कुछ सोचती हुई आंगन में बैठी थी। तभी रम्या ने उसके पास जाकर कहा, बेटा शोभा, अगले 2-3 दिन में तुम्हारे पापा घर आ रहे हैं ना, तुम उनसे क्या कहोगी कि माँ मुझसे घर का सारा काम करवाती है, हर समय कुछ न कुछ कहती, डांटती और मारती रहती है, बस आपके सामने ही अच्छा होने का ढोंग करती है, ऐसा कहोगी? यूं चिढ़ा कर पूछती है। शोभा ने उससे कहा,
माँ, तुम्हारे अत्याचारों के बारे में बताकर भला मुझे क्या मिलने वाला है। वैसे भी मुझे नहीं लगता कि इस जिंदगी में तुम कभी मुझे अपना पाओगी, प्यार कर पाओगी। मैंने उम्मीद छोड़ दी है। अगर ये बात मैंने पापा को बता दी तो बेवजह ही तुम दोनों के बीच अनबन हो जाएगी। मैंने आज तक कभी पापा को कुछ नहीं बताया और ना ही बताऊंगी।
तुम भले जो भी करो, पर एक बात अच्छे से याद रखना, अगर मुझे पता चला कि तूने पापा को सब कुछ बता दिया है तो मैं उनके खाने में जहर मिलाकर उन्हें खिला दूंगी और बचा हुआ खाना मैं खाकर खत लिखकर छोड़ दूंगी कि इन सब की वजह तू है। ऐसे धमकी दी।
मासी, इतनी छोटी सी बात को तुम कहाँ से कहाँ ले जा रही हो? मैं पापा को कुछ भी कभी भी नहीं बताऊंगी।
ये कहकर रोती हुई शोभा अंदर चली गई। इस तरह रम्या शोभा से घर के हर काम करवाती और उसको खूब सताया करती। एक दिन माधव घर लौटा। बहुत दिनों बाद अपने पापा को देखकर शोभा भावुक हो गई और वो दौड़कर अपने पिता के गले लग गई। रोती हुई शोभा को देखकर माधव ने पूछा,
बेटा क्या हुआ है तुम्हें, रो क्यों रही हो? बेटा बताओ क्या हुआ, किसी ने कुछ कहा तुमसे?
पिता के ऐसे पूछने पर शोभा का मन किया कि सौतेली माँ की सच्चाई उन्हें बता दे, पर तभी उसे सौतेली माँ की कही सारी बातें याद आई, इसलिए उसने कुछ नहीं कहा।
नहीं पापा, कुछ नहीं हुआ है। आपको बहुत दिनों बाद देखकर मैं अपने आंसुओं को रोक नहीं पाई। माँ तो मेरा बहुत अच्छे से ख्याल रखती है, किसी भी चीज की कमी होने नहीं देती।
वो तो ठीक है बेटा, पर तुम्हारे पास जादुई गाउन है ना, उसे छोड़कर ये फटी हुई गाउन क्यों पहनी है तुमने? माधव के ऐसा पूछते ही रम्या मन ही मन सोचने लगी, हे भगवान, जिसका डर था वही हुआ। जो सवाल मैं चाहती थी ना पूछे वही पूछ रहे हैं। शोभा उस गाउन की मदद से ना सिर्फ अलग अलग जगह सैर करने जा सकती है, बल्कि मेरा कहा उसे करना भी नहीं पड़ेगा। यही सोचकर तो मैंने उस गाउन को छुपा कर रखा था। ये बात पता चली तो मेरी खैर नहीं। शोभा उस गाउन के जरिए जैसा चाहे वैसा जी सकती है और मैं जीते जी उसे इतना खुश तो नहीं देख सकती थी ना, इसीलिए तो मैंने ये सब किया। अगर ये बात मेरे पति को पता चली तो मार डालेंगे मुझे।
क्या बात है रम्या, मैं तुमसे गाउन के बारे में पूछ रहा हूँ, पर तुम ना जाने कहाँ खो गई हो।
वो दरअसल बात यह है कि शोभा अभी बहुत छोटी है ना, वो नहीं जानती ना कि जादुई गाउन को कैसे इस्तेमाल करना है। <laughs> बस इसीलिए मैंने ये सोचकर कि कहीं लड़कपन में उससे कोई गलती ना हो जाए, मैंने उसे संभाल कर छुपा कर रखा है। यूं रम्या ने उस बात को संभालने की कोशिश की। उस पर शोभा मन ही मन बोली,
मेरा जादुई गाउन मुझे दिया नहीं, उसे छुपा कर रखा और पापा के सामने ऐसा नाटक कर रही है जैसे ये सब मेरे भले के लिए कर रही हो।
शोभा कहना चाहती थी पर बाहर कह नहीं पाई।
रम्या, शोभा के लिए तुम्हारे इस प्यार को देखकर मैं बहुत खुश हूँ। शोभा से दूर रहने का जितना मुझे दुख था, उससे ज़्यादा खुशी इस बात की है कि उसकी देखभाल तुम कर रही हो। चलो ठीक है, मुझे वापस लौटना होगा, फिर कुछ दिनों बाद तुमसे मिलने आऊँगा।
जैसे ही माधव ने जाने की बात की, शोभा रोने लग गई।
पापा, पापा आप मत जाओ ना पापा, पापा मैं आपके बिना नहीं रह सकती। पापा आप मुझे छोड़कर मत जाओ, मुझे भी अपने साथ ले जाओ पापा।
यूं रोते हुए शोभा को समझाते हुए माधव ने कहा,
देखो बेटा, तुम्हें यूं रोना नहीं चाहिए। रम्या के साथ तुम्हें कुछ और दिन यहाँ रुकना होगा। मुझे शहर में बहुत जरूरी काम से जाना है, कुछ दिनों बाद मैं वापस लौटूंगा ना। तुम ऐसे रोया मत करो बेटा, तुम ऐसे रोओगी तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा।
शोभा को बहलाकर माधव वहां से शहर के लिए निकल पड़ा। उसके जाते ही रम्या शोभा के पास आई। अच्छा, तो तू अपने पापा को यही रोकना चाहती थी या तो उनके साथ ही जाना चाहती थी? अगर तू उनके साथ चली जाती तो घर की सफाई और रसोई का काम कौन करता यहाँ? तो तू अपने पापा के साथ जाकर खुशी से रहना चाहती थी। आइंदा कभी पापा के साथ जाने की बात करोगी? ये कहकर रम्या उसकी बुरी तरह से पिटाई करने लगी। कुछ दूर पहुंचने के बाद माधव रुककर कुछ सोचने लगा।
मेरी जिंदगी में सिवाय शोभा और रम्या के है भी कौन? उन दोनों को छोड़कर चाहे मैं जितने भी कमा लूं, उसका क्या फायदा होगा? साथ रहकर खुश रहने से अनमोल चीज भला क्या होगी? भले ही कम पैसे कमाओ, पर मैं अपने बेटे के साथ ही अपना जीवन बिताऊंगा।
माधव ने अपना मन बदला और घर वापस लौटा। घर वापस लौटे माधव ने रम्या को बेरहमी से शोभा को पीटते हुए देखा। ये दृश्य देखकर वो हक्का बक्का रह गया।
रम्या, ये तुम क्या कर रही हो? एक नन्ही सी बच्ची के साथ ऐसा बर्ताव करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आई? वो जब मेरे साथ चलने की बात कर रही थी तभी मुझे समझ जाना चाहिए था। तुझ जैसी राक्षस के पास मेरी नन्ही सी बच्ची को छोड़कर मैंने कितनी बड़ी गलती की, मुझे आज समझ में आ रहा है। आज से इस घर में सिर्फ मैं और मेरी बेटी रहेंगे, तुम इस घर में नहीं रहोगी। जिस दिन तुम पूरी तरह से बदल जाओ तभी इस घर में कदम रखना।
रम्या रोते हुए बोली, मुझे माफ कर दीजिए, मुझसे अनजाने में बड़ी गलती हो गई। मैं आइंदा ऐसा नहीं करूंगी, मुझे माफ कर दीजिए। यूं वो हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाने लगी। उसे यूं विनती करते देख शोभा ने कहा,
पापा मान जाओ ना, माँ के साथ ऐसा मत करो।
शोभा के साथ इतना दुर्व्यवहार करने के बाद भी शोभा का उसके ही पक्ष में बात करना देखकर रम्या पूरी तरह से बदल गई। रम्या ने जादुई गाउन शोभा को वापस लौटा दी और उस दिन से वो शोभा की बहुत अच्छे से देखभाल करने लगी।